हेलो नमस्कार एंड welcome back. बहुत ठंड है भाई साहब, और इस ठंड में रम पीने का मन कर रहा था। फिर मैंने देखा दो दो रम पड़ी है। मैं सोचा बहुत अच्छा मौका है, मौके का फ़ायदा उठाया जाए। अब ये दोनों रम बहुत ज़्यादा पॉपुलर भी है, आप लोग सब लोग जानते ही हैं, तो क्यों ना लगे हाथ इन दोनों का एक कंपैरिजन वीडियो भी कर लिया जाए और इस सर्दी से भी राहत मिल जाए। तो ज़बरदस्त पॉपुलर रम, अपनी फेवरेट, आप सबकी फेवरेट ओल्ड मॉन्क और Bacardi Black का भी अपना ही एक फ़ैन फॉलोइंग है, बहुत लोग को बहुत ज़्यादा पसंद है। बिल्कुल ज़्यादा देर नहीं लगाएंगे क्योंकि मुझे तो रम पीनी है अभी, रिव्यू तो बस मैं ऐसे ही करने बैठ गया। तो फटाफट दोनों का एक एक पेग बनाता हूँ और आप लोगों को बताता हूँ नोजिंग टेस्टिंग करके कि दोनों में से ज़्यादा मज़ेदार कौन सी है। चलिए, तो दोनों का छोटा छोटा पेग आ गया है सामने। Bacardi Black, जैसा कि नाम ही है ब्लैक, तो ये बहुत ज़्यादा डार्क है, ऑलमोस्ट ब्लैक कलर है इसका। और इसकी कंसिस्टेंसी मतलब विस्कोसिटी ये काफ़ी कम लग रही है। नॉर्मली रम की विस्कोसिटी बहुत ज़्यादा नहीं होती है। अब बारी है ओल्ड मॉन्क की। ओल्ड मॉन्क अगर Bacardi Black से कंपेयर करें तो ये बहुत ही ज़्यादा लाइट कलर है और इसकी विस्कोसिटी जो है वो काफ़ी ज़्यादा है। नॉर्मली रम की इतनी विस्कोसिटी होती नहीं है। तो ये पहली अच्छी बात हो गई ओल्ड मॉन्क की। सबसे पहले Bacardi Black की नोजिंग। देखिए, एक चीज़ तो पक्का है, जब भी आप कोई भी इस तरह के भी रम की बात करेंगे, काफ़ी बजट फ्रेंडली होता है, बहुत सस्ता होता है, पॉकेट पे बहुत कम बोझ डालता है आपका, और कभी भी आपको एक सस्ता अल्कोहल वाला एहसास नहीं देता है, क्योंकि इस रेंज में जो भी whiskey आती है उसको आप नोज़ भी नहीं कर पाएंगे और लगेगा आपके नाक के बाल जल गए, ब्लास्ट हो गया, हंगामा मच गया, पता नहीं क्या क्या। इसमें वैसा कुछ नहीं है, काफ़ी स्वीट सा और बहुत ईजी गोइंग इसका स्मेल होता है। मिठास हल्की सी है। और जो भी स्मेल है बहुत हल्का, बहुत फेंट सा स्मेल है, कोई बहुत ज़्यादा ऑकवर्ड नहीं लगेगा आपको। डेफिनेटली वनीला is prominent, उसके अलावा थोड़ा सा चॉकलेटी और स्पाइसेस वगैरह इसमें फ्लेवर होते हैं, बट वो स्मेल में समझ में नहीं आता है। और थोड़ा सा आपको अल्कोहल का जो एक स्मेल होता है वो बहुत हल्का सा आएगा, मतलब वो आपको एनॉय नहीं करेगा, लेकिन फील तो आप कर ही सकते हैं कि अल्कोहल का एक स्मेल आ रहा है। अब बारी अपनी फेवरेट ओल्ड मॉन्क की। इसके कंपैरिजन में काफ़ी भरा भरा बहुत अच्छा खूबसूरत टेस्ट। सबसे पहले बहुत स्वीट और एक स्मेल से ही लग जाता है कि आप कोई स्वीट अल्कोहल पीने वाले हैं।
बहुत ज़बरदस्त एकदम बटरी टाइप का और वनीला के जैसा, थोड़ा सा टॉफ़ी के जैसा, और काफ़ी प्लीजिंग है नोज़ करने में। तो अगर सिर्फ नोजिंग की बात करेंगे तो ये काफ़ी आगे है Bacardi Black से ओल्ड मंक। बहुत शानदार, नोज़ करने में मज़ा आ जाएगा इसको। मतलब आपको यकीन नहीं होगा, जो लोग बहुत ओल्ड मंक के फ़ैन नहीं है या जो लोग पहले अगर ओल्ड मंक ट्राई नहीं किया है, मैं आपको बता दूं ये 600-700 रुपये में झारखंड में मिलती है, बाकी जगह कहीं तो 500 के अंदर भी इसका प्राइस होता है गुड़गांव वगैरह में। और इतने कम प्राइस में इतना बढ़िया खुशबूदार, इतना बढ़िया स्मेल करने वाला अल्कोहल, मतलब जवाब नहीं ओल्ड मंक का। चलिए सबसे पहले टेस्ट करेंगे ओल्ड मंक से। आप देख सकते हैं मैंने काफ़ी बड़ा सा सिप लिया था, तो दो तीन बार में वो नीचे गया। बहुत अच्छा माउथ फिल है इसका। आपको मैं पहले ही विस्कोसिटी दिखा रहा था, विस्कोसिटी भी काफ़ी ज़्यादा है इसकी, तो mouth feel is very good और बहुत ज़्यादा स्वीट है, अच्छा सा लेयर बनाता है आपके मुंह में और हनी के जैसा एक खुशबू के साथ मिठास, बटर स्कॉच, थोड़ा सा बटरी और बहुत ही डेलिकेट और बहुत धीरे से नीचे चला जाता है। बड़े आराम से निट भी कंज्यूम किया जा सकता है। हालांकि मैं रिकमेंड करूंगा कि इसमें आप जितना क्वांटिटी में ओल्ड मंक लेते हैं उतना ही क्वांटिटी में, मतलब सिक्सटी एम एल के साथ सिक्सटी एम एल पानी, और पानी अगर हल्का गर्म हो तो और बढ़िया, खास करके जाड़े के दिनों में। तो जितना शानदार इसका खुशबू उतना ही अच्छा इसका टेस्ट और क्या मज़ेदार। चलिए अब बारी अपनी Bacardi Black की। थोड़ा ज़्यादा ही ब्लैक है भाई। अच्छा एक चीज़ बता दूं, दोनों में आर्टिफिशियल कलर ऐड किया जाता है 150A। एक बार मैं दोनों का इंग्रेडिएंट्स आपको पढ़ के बता दूं, क्या चश्मा भी तो मैंने लगाया ही है। डी एम वाटर मतलब डी मिनरलाइज्ड वाटर, बहुत छोटा लिखा है भाई, न्यूट्रल स्पिरिट। उसके बाद matured spirit contains permitted natural colour 150A and added natural identical and artificial rum flavouring substances. तो ये काफ़ी कुछ इसमें आ, मिलाया हुआ है। अब Bacardi Black का देख लिया जाए। Water, neutral spirit, matured rum spirit, inert sugar and natural colour 150A। तो ये सारी चीज़ ऑलमोस्ट सिमिलर टाइप का इंग्रेडिएंट्स है दोनों का। आता हूँ Bacardi Black के टेस्ट पे।
दो तीन प्रॉब्लम है इसके साथ। सबसे पहला एक ये आप जब भी ओल्ड मॉन्क के बाद अगर इसको पीते हैं तो this is very thin, इसकी विस्कोसिटी बहुत कम है, कोई लेयर वेयर बनाता नहीं है मुंह में आपके। यंग अल्कोहल का एक खुशबू फैलता है मुंह में। बर्न इसमें भी नहीं है, पैलेट पे कोई ख़ास बर्न आपको नहीं मिलेगा, बहुत हार्श आपको नहीं लगेगा, लेकिन एक स्पाइसेस का एक आफ्टर टेस्ट जो आता है वो मेरे को उतना प्लीजिंग नहीं लगा। हालांकि स्पाइसी है, पीते समय आपको काफ़ी स्पाइसी लगेगा और जो आफ्टर टेस्ट में जो स्पाइसीनेस आता है वो उतना मज़ेदार नहीं रहता है। अब चलिए रम है, थोड़ा थोड़ा इसमें पानी मिला करके देखें कि पानी मिला करके कौन ज़्यादा बढ़िया टेस्ट करता है। तो this is lukewarm water, थोड़ा सा इसमें, थोड़ा सा इसमें भी पानी मिलाने के बाद तो इसका कलर और भी मज़ेदार लग रहा है देख करके, वेरी गुड कलर। मज़े की बात है, इसकी कंसिस्टेंसी अभी भी थोड़ी ठीक ठाक ही नज़र आ रही है पानी मिलाने के बाद भी। चलिए आते हैं टेस्ट पे। काफ़ी ज़्यादा स्मूथ हो गया है, मिठास अभी भी बाकी है और थोड़ा सा अभी ओक वुड का एक फ्रेगरेंस अब पानी मिलाने के बाद आपको समझ में आने लगेगा, पहले वो समझ में नहीं आ रहा था। बट फिर भी मैं अपनी पर्सनल चॉइस की अगर बात करूं तो मेरे को निट पे ज़्यादा मज़ा आ रहा था। पानी मिलाने के बाद थोड़ा इजी टू ड्रिंक ज़रूर हो गया है। जो लोग ओल्ड मॉन्क के बहुत बड़े फ़ैन नहीं हैं उनको पीने में डेफिनेटली ये ज़्यादा आसान ज़रूर हो जाएगा ये तरीका। पानी मिलाने के बाद थोड़ा सा हल्का ल्यूक वार्म वाटर, बट ये ठीक है, स्मूथनेस बढ़ गई है, आराम से आप पी सकते हैं। और जो मैं वनीला और टॉफ़ी और थोड़ा सा बटरी टेस्ट की बात कर रहा था वो सप्रेस होता है, वुडीनेस थोड़ा सा बढ़ जाता है, बट वो वनीला और चॉकलेट वाला जो फ्लेवर है वो थोड़ा सा सप्रेस होता है पानी मिलने के बाद, और थोड़ा सा मिठास कम होती है पहले के मुकाबले, और थोड़ा सा स्मूथ ज़्यादा हो जाता है, थोड़ा सा इजी टू ड्रिंक हो जाता है। तो ये बात है ओल्ड मॉन्क में। अब देखूं Bacardi Black की, बाबा रे, पानी मिलाने के बाद भी अभी भी पूरा डार्क ब्लैक नज़र आ रहा है, और पहले ही कोई विस्कोसिटी थी नहीं, पानी मिलाने के बाद भी I don't think any change, तो वैसे ही है। सीधा सिप करते हैं।
बकवास। पानी मिलाने के पहले जब आप निट पीते हैं तो फिर भी थोड़ा सा एक रम के जैसा लगता है। पानी मिलाने के बाद तो बिल्कुल आपको क्या मैं कहूँ, कोई कफ सिरप या कफ सिरप ही कह सकते हैं, बिल्कुल उसके जैसा एक स्वीटनेस भी कम हो गया। और जो आफ्टर टेस्ट में जो एक पेपरीनेस, जो एक स्पाइसीनेस जो एक था, वो अब एक टेस्ट ऐसे महसूस हो रहा है इसमें। कोई मज़ेदार कुछ बात कुछ है नहीं अब इसमें। तो डेफिनेटली अगर आपको अगर ओल्ड मॉन्क आपके यहाँ मिल नहीं पा रहा है और डार्क रम में अगर सिर्फ एक यही ऑप्शन है कि Bacardi Black ही अवेलेबल है और यही पी के आपको अपनी सर्दी दूर भगानी है, तो मैं रिकमेंड करूँगा कि आप इसमें पानी ना मिलाएं, क्योंकि पानी मिलाने के बाद बहुत वाहियात टेस्ट है, बिल्कुल पीने के लायक नहीं है। तो या फिर टेस्ट को एंजॉय किए बगैर आप गर्म पानी मिला करके बस अपनी सर्दी दूर भगाने के लिए आप इसका उपयोग कर सकते हैं। लेकिन ये तो मज़ेदार चीज़ है, चाहे आप इसको निट पिएँ या फिर हॉट वाटर मिला के पिएँ। बहुत लोग कोक मिला करके पीते हैं, वो भी अमेजिंग लगता है, तो बहुत शानदार है। तो सिंपली नोजिंग हो या टेस्टिंग हो, there is no comparison, no match, मतलब आसपास भी नहीं है। और मज़े की बात है कि दोनों रम है, दोनों का टेस्ट बिल्कुल अलग है, दोनों एक दूसरे के जैसा बिल्कुल टेस्ट नहीं करता है। This Old Monk is amazing और ये कुछ बेकार सा है। तो छोटा सा और क्रिस्प ये फटाफट वाला कंपैरिजन वीडियो था। I hope video आपको अच्छा लगा होगा। मैं अपनी ओल्ड मॉन्क के साथ सर्दी दूर भगाने के कार्यक्रम में लगा रहता हूँ। आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ, सो that ऐसे इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो का मज़ा आपके फ्रेंड भी ले सकें। मिलेंगे फिर ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक take very good care of yourself. Bye bye. मैं पीता हूँ अपना ड्रिंक।